को पर ही relationship के शुरुआत कि बहुत ही exciting और passionate होती है फिर क्या यही passion excitement हमेशे के लिए धूहना सही है कैसे एक long done relationship बनाई जा सकते है उस excitement के लिए क्या हमेशन यूज यूज डूना सही हो सकता है इसके Constable को लेकर 2017 की newness ये movie आते है modern day dating scenario और relationship को एक सही तरीके से explore करती है इसका end बहुत beautiful है तो अंतक जरूर देखेगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे request करता हूँ अगर आपको अच्छा लगता है तो please like और comment जरूर करतीजे इसे चैनल को बहुत support मिलता है अब बिना किसी दरीके इस movie को explain करना start करते है movie start होती है और हमारे main character Martin और Gabi ये दोनों हमें दिखाये जाते है इनकी lifestyle में ये rating app पर swipe कर रहे थे जो भी इन्हें अच्छा लगता है उनके साथ वो intimate हो जाते है Martin एक hospital में pharmacist है उसके एक colleague है जिसका नाम में Jonah जोना अपना higher education करने के लिए अब यहाँ से जाने वाली थी उससे हैती है आज मेरा last day है मेरे साथ party में चलो Martin इस पर ज़रा सोचता है फिर उसे कुछ और काम थे तो उसने मना कर दिया यहाँ पर उसने जो एना को भी notice किया पर फिर भी वो अपनी dating app पर swipe करने लगया parallel में हम Gabi को देखते है जो एक physiotherapist है यह दोनों आज भी swipe करकर अपने ले date ढूण लेते है date पर जाने से पहले Martin अपने friends के साथ था उसमें से एक friend ने Martin के ex-wife के बारे में बात करना start कर दिया कह रहा था कि Martin का एक type है Martin अपनी ex-wife को लेकर बहुत ही जादा sensitive है उसे इसके बारे में बात करना थोड़ा भी अच्छा नहीं लगता तो अपने friends को छोड़कर वो चला जाता है वो अपनी date से मिला और बहुत सारी बाते उसने किये पैरलल में गैबी भी अपनी date से मिलती है उसके साथ उसके घर पर चली गई यह दोनों intimate तो हुए पर गैबी satisfied नहीं थी वो ऐसे घर पर आ गए मार्टिन भी अपनी date को घर लेकर जाता है पर उज़रा बिमार लग रही थी वो लटकी कहती है कि मैंने ज़रा ज़्यादा ही पेस ले लिये मार्टिन उसके लिए वरिड हो गया वो सिर्फ उसका खैल रखता है और ये date ही खतम होके अब तक ज़्यादा रात नहीं हुई थी और मार्टिन और गैबी यह दोनों आज रात अकिले थे इन्होंने फिर से अपना dating app खोला और swipe करना start किया दोने एक दूसरे को interesting लगे तो उनका profile भी match हो गया मार्टिन गैबी को message करता है कहता है मैं कुछ भी serious नहीं चाहता है without strings वो उसके साथ intimate होना चाहता है गैबी भी यही चाहती थी तो यह दोनों बार में मिले मार्टिन कहता है हम मेरे घर जा सकते हैं पर गैबी उसके साथ पहले drink करना चाहती थी मार्टिन इस dating app के बारे में उससे बात करता है कहता है कभी कभी लगता है कि मुझे exploit किया जा रहा है सिर्फ उसके looks को देखकर लड़के उसे swipe right करती है कोई भी उसे actual में नहीं जानता फिर भी यह need थी तो इसलिए उसे उसे एगरी करती है इसके बाद बातों बातों में हमें पता चलता है गैबी ने 2-3 degrees लेकर रखी है उसे हमेशा कुछ ना कुछ new करना अच्छा लगता है इसलिए अपने options वो explore करती रहती है मार्टिन अपने career को लेकर जादा satisfied नहीं था उसे लगता है कि वो एक जगा पर stuck है रहा से निकलने के लिए वो कुछ करने भी नहीं वाला ऐसे बहुत सारी बाते इन्होंने की फिर dance किया बार में कुछ games खेले इन दोनों को एक दूसरी की company बहुत अच्छी लगी ये दोनों जब बाहर आए तो गैबी उसे सच-सच बता देती है क्यों किसी और के साथ date पर थी है मार्टिन कहता है इसे मुझे जादा कुछ फरक न करना चाहती है इनकी नाइट बहुत अच्छी थी तो मार्टिन के घर पर आई ये दोनों इंटिमेट हो जाते है सुबा का भी मार्टिन के बच्पन की फोटोस देखती है ये दोनों मिलकर शावर करते है मार्टिन उसके लिए breakfast बना रहा था गैबी को स्क्रैमबर लेक्स प होने perfect करना पड़ता है well actually ये movie का बहुत important scene है इसके बारे में आपको बाद में पता चलेगा आज इन दोनों का day off था तो decide करते है एक साथ बिताएंगे ये अलग अलग जगा पर के paintings देखी बहुत मजय किये गैबी फिर अगली सुभाई अपने job पर जाती है ये दोनों frequently एक बहुत important था तो मार्टिन गैबी से उसके घर में moving करने के लिए पूछ लेता है ये सब बहुत fast था पर गैबी को इससे कुछ भी फरग नहीं पड़ा इसके लिए वहाँ कहीं देती है इसके बाद ये movies देखते थे अलग-अलग जगा पर जाते थे एक दूसरे के साथ बहु excited नहीं था वो गहता है आज मैं ज़रा ठक गया हूँ इसके ही अगले दिन मार्टिन गैबी को अपने बैरन से मिलवाने के लिए लेकर जाता है गैबी और मार्टिन के फादर मिलकर कुप कर रहे थे यहां फादर से गैबी को पता चला कि मार्टिन की मदर को डाइमेंशिया था है उसे कोई भी चीज़े सही से याद नहीं रहती तो मार्टिन की मदर मार्टिन की एकस वाइफ के बारे में बुशते हैं यह सब कुछ गैबी के लिए बहात ही अंकमफटेवल था वो मार्टिन से बुचती है तो कहता है घर जाकर हम बात करेंगे गर आने पर वो बहात गुसा थी, कहती है, तुमने अपनी सिस्टर के बारे में, अपनी मदर के बारे मुझे बात क्यों ने किये, मैं तुम्हारी गर्ल्फरेंड हूँ, तुम मुझे सब कुछ चीज़े बतानी चाहिए, मार्टिन कहता है, ये सब मेरा पास्ट है, तुम इससे बारे में जानना क्यों है, गैवी उसे इरिटेट कर रही थी, मार्टिन हार मान कर बता देता है, उसकी सिस्टर की एक कार एक्सिज़न में डेथ हुई थी, इसके बाद उसकी फैमिली पहले जैसे कभी भी नहीं रही, ये उसके लिए बहुत ही सेंसिट्यू टॉपिक था, पर फिर भी उसे बात करनी पड़ी, इस पर वो गैवी बर भी गुसा था, इसके बाद नेक सीन में मार्टिन अमने बेस फ्रेंड के साथ था, उसका बेस फ्रेंड उसे पुछता है, क्या तुम गैवी से प्यार करते हो, मार्टिन कहता है कि हाँ, उसने मार्टिन से कहा, तुमारी एक्स गर्फरेंड को बेबी हुआ है, मार्टिन और इसके एक्स गर्फरेंड इनका ब्रेक अब हुए, दस साल हो चुके है, पर फिर भी वो इस पर बिलिव नहीं कर पाता, गैवी जब काम पर थी, तो उसके यहाँ एक पेशेंट आया, वो गैवी को पहजानता है, क्योंकि उससे के बार में वो हमेशा आया करती है, उससे नहीं पता था, क्यों यहाँ काम करती है, तो उसे देखकर वो बहुत सप्राइस था, उसके डॉक्टर के साथ अपॉइंटमेंट में गरह हो गए, तो फिर से गैवी से मिला, उससे कहता है, आज रात मेरे यहाँ पार्टी है, अगर गैवी इस पार्टी में आई, तो एक सेलिबरेटी से उसे वो मिलवाएगा, वो गैवी सहेता है, कि आज में यहाँ तो मुझे लगता है, कि मैं सिर्फ तुम्हारे लिए आया हूँ, उसे वो बहुत पसन आई थी, मार्टिन की कली, जो हाई एजूकेशन के लिए चली गई थी, वो ज़रा कुछ काम से फिर से वापस आई, वो आज उसे कहती है, कि आज तुम्हें मेरे साथ पार्टी में चलना ही पड़ेगा, वो उसे मना नहीं कर पाया, वो इस बारे में गैवी को मैसेज करता है, गैवी ने भी डिसाइड किया, कि वो उस पार्टी में जाएगे, ये दोनों पार्टी में गए, और किसी और के साथ इंटिमेट हो गए, गैवी ने मार्टीन पर चीट किया, तो उसे बहुत बुरा लग रहा था, उसके पास आई, रोकर उसे सब कुछ सच बता लेती है, मार्टीन कहता है कि मैंने भी तुम पर चीट किया, ये दोनों एक दुसरे से सौरी कहते है, इनको अपनी रिलेशनशिप नहीं तोड़नी थी, तो डिसाइड किया, एक तेरेबिस्ट के पास जाएंगे, अपनी रिलेशनशिप पर काम करेंगे, जो एक दुसरे के साथ महिसूस करते हैं, ये कभे भी किसी के साथ भी नहीं किया, तेरेबिस्ट नहीं इन से सेबरेल सेबरेल सेशन किया, हो मार्टीन से बोचता है, तुमने चीट क्यों किया था, वो कहता है, मुझे लाइफ में कुछ exciting चाहिए था यहीं आंजर Gabby का भी था therapist इन दोनों से बात करता है कहता है तुम दोनों को एक दुसरे के साथ honest रहना चाहिए छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर try करो इसे तुम्हारी relationship बहुत powerful होगी इन दोनों ने फिर बात की फिर फास्ट टाइम में किसके साथ intimate हुए थे मार्टीन को एक बात खाया जा रही थे गहता है जब में छोटा था तो अपनी sister को shower में देखता था उसे लगता है कि Gabby को अगर ये बात पता चली तो उसे monster समझेगी Gabby कहती है ये तो बहुत ही normal है छोटी बच्चों को curiosity होती है इसी वेज़े से ये सब वो करते है एक दूसरे के secrets जानने के बाद एक दूसरे से और भी ज़्यादा comfortable होके आज जब ये intimate हुए तो इसमें कुछ अलगी passion था ये दोनों फिर मिलकर decide करते है एक दूसरे से कभी भी जूट नहीं कहेंगे अगर उन्हें कोई और अच्छा लगता है तो उसके साथ वो intimate हो सकते है और by the end of the day ये एक की relationship में हैना चाते है इसी तरीके की open relationship अब ये try करने वाले है एक दिन ये दोनों एक party में कहे मार्टिन को एक लड़की अच्छी लगी थी तो गैबी कहती है तुम जाओ और उसके साथ बात करो मैं तुम दोनों को देखती रहूंगी इसी party में गैबी लैरी से मिलती है लैरी एक middle age का millionaire है गैबी को उसे बात करकर hangout करकर अच्छा लगा party खतम हो जाने के बाद गैबी और मार्टिन ये दोनों एक साथ घर गए गैबी उससे कहती है कि मैं चाहती हूँ तुम मेरे सामने lap dance लो गैबी जब किसी और rate बरोगी तो मार्टिन उस पर नज़र अगना जाता था ये भी वो try करते है ये सब चीजे करने की वज़े से एक दुसरे से और भी attracted हो गए थे एक दिन ये दोनों एक लड़की को भी घर पर लेकर आए उसके साथ intimate हो गए इनकी जिस तरह की relationship है इसे relationship को लेकर एक author ने book लिखा था वो इस author से गयते है कि हमारे relationship strong हो रही है author ने गयबी को अपनी board पर invite किया था तो वहाँ वो चली जाती है गयबी अपनी relationship के वारे में उसे explain करती है लेरी कहता है कि ये चीज work नहीं करेगी हर एक relationship एक transaction होती है finally इस world में आदमी अकेला ही होता है सिर्फ थोड़े time के लिए company ढूनता रहता है इसी वज़े सो गयबी के साथ time spend करना चाहता था इसके parallel में मार्टिन अपने friend की साथ था उसका friend उसे बुचता है या इन सब जीजों से तुमें कोई problem नहीं मार्टिन कहता है गयबी किसी और से satisfied नहीं होती है finally वो मेरे पास ही आ जाती है इसी वज़े से उसे कोई भी problem नहीं है मार्टिन आज कल ज़रा tension में था एक दिन वो बार में गया तो उसके गयबी की friend की friend जिसका नाम में Blake यह उसे वहाँ मिली यह उसके साथ बेट कर drink करने लग जाती है वो उसे कहती है तुम कोई ना कोई चीज को लेकर tension में हो मुझे बता डालो मार्टिन को नहीं बताना था पर फिर भी उसके force की वेज़े से वो बता देता है वो कहता है कि मुझे अभी भी पता चला मेरी girlfriend को baby हुआ है वो जब relationship में थे तबे भी उसकी girlfriend pregnant थी उसका miscarriage हो गया उस वक्त उससे सही से बात नहीं कर पाया उसे वज़े से relationship तूट गई उसे लगता था कि वो हमेशा उसके लिए है पर उसकी girlfriend life में सही तरीके से move on कर चुकी है तो upset था बलेक realize करती है कि Martin को यह सब बाते Gabby को पतानी चाहिए वो uncomfortable होकर यहां से चली गई Martin इन सब बातों से बहुत disturb हो गया था वो रात में Gabby के पास आया उससे बात करना चाहता था पर Gabby बहुत थक चुकी थी वो रात में अपने ex-girlfriend की सब photos उसकी वीडियो देखता रहता है इसके बाद Gabby फिर से Larry के साथ डेट पर कई आज राते दोनों intimate हो गए थे अगली सुबा जब मार्टीन को पता चला तो इस बात से वो जेलस था अगली सी जब Gabby अपने फ्रेंड से मिली तो उससे पता चला मार्टीन और Blake यो दोने एक दुसरे से बात कर रहे थे मार्टीन ने उसे जो जो कहा था इस सब कुछ Gabby को पता चल गया वो इस बात से बहुत गुसा हो गए वो मार्टीन का लैपटॉप चेक करती है यह उसे पता चला कि मार्टीन अपने एस गल्फरेंड को इमेल लिख रहा था मार्टीन की घर आने पर इस बात से इन दोनों बहुत बड़ा जगड़ा हो गया वो इससे गहती कि तुम ऐसा कर कैसे सकते हो मार्टीन कहता है तुम में लैरी को डेट कर रही हो लैरी ने गैवी को एक निकलेज दिया था इसके बारे मार्टीन को पता नहीं था अब उसे पता है तो गहता है तुमने इसके बारे भी मुझे नहीं पता है गैवी चाहती थी कि उससे बात करे मार्टीन कहता है मैंने कोशिश की थी इन दोनों ने एक दुसरे से बहुत बुरी बाती की गैवी घर छोड़कर लैरी के साथ रहने लग जाती है एक दिन मार्टिन अपने फ्रेंड के साथ था तो गहता है रिलेशनशिप इस तरीके से नहीं होती जब भी तुम्हें लगता है तो ब्रेक अप कर लेते हो इसे और को डेट करने लग जाते हो जब आप किसी से प्यार करते हो तो रिलेशनशिप को लेकर वर्क करना पड़ता है आप में फाइल्स होगी और फिर भी आपको उस परसन की साथ ही रहना है इस तरीके से अगर तुम गिव अप करते रहे तो कोई भी रिलेशनशिप सक्सेस्फुल नहीं होगी लैरी के फ्रेंड ने एक बार अपनी ग्रैंट फादर से पुछा था इस सक्सेस्फुल मैरेज क्या होता है ग्रैंट फादर ने कहा कि ऐसे एक अबर जो कभी भी एक दूसरी को छोड़ करने जाते कुछ भी हो जाए हमेशा एक दूसरी का साथ देते है मार्टिन के फ्रेंड ने उससे का ये सब चीज़े बहुत ही सिंपल है इससे कॉम्लिकेट मत करो जब ग्रैंबी लैरी के साथ थे तो कहता है मुझे मेरे बिजनेस के लिए थ्री मंस के लिए ज़रा ट्रैवल करना पड़ेगा वो ग्यवी को भी उसके साथ आने के लिए कह रहा था ग्यवी इस पर सोचने वाली है लैरी कहता है कि एक्स बहुत ही परफेक्ट है ग्यवी को फिर से मार्टिन की याद आती है मार्टिन ने कहा था कि छोटी छोटी चीज़े होती है लिए इनका अगर आप ध्यान रखे तो चीज़े ब्यूटिफुल हो जाती है रिलेशन्शिप में इनी छोटी बातों का ध्यान रखना चाहिए वो मार्टिन से फिर से बात करना चाहती थे आज राद लैरी के हाँ पार्टी थे इसे पार्टी में ब्लेक भी आई हुई है गयवी को लगा था कि ब्लेक और मार्टी ने दुनों इंटिमेट हुए थे इस बात की वज़े से वो बहुत है अपसेट है और Blake को इस पार्टी में नहीं देखना चाहती थी वो बहुत अपसेट होके इस बारे में उसने Larry से बात की Larry कहता है कि वो मेरी guest है उसे इस तरह से नहीं निकाल सकता Gabby अपसेट होकर वहाँ से चली कई एक दिन अचानक Martin को अपनी ex-girlfriend का call आया वो उसे मिलना चाहती थी मिलने के बाद Martin उसकी baby के लिए उसे congratulate करता है वो कहती है मुझे baby होना यह मेरी life का बहुत beautiful part है वो Martin से sorry कहती है उसने कहा हमारे relationship में मैंने सब चीज़ों को लेकर तुम्हें blame किया था मिस्कैरेज के बाद हम दोनों hurt थे इस तरीके से हमें नहीं act करना चाहिए था Martin पूछता है क्या तुम खुश हो वो गहती कि हाँ पर इस तरीके से खुश होना यह उतना exciting भी नहीं है कभी-कभी उसे bore भी होता है पर फिर भी उसे यही life चाहिए जिस तरीके से Martin की life है थोड़ी से excitement के लिए वो long term खुशी के बारे में कभी भी नहीं सोचता एक stable relationship में नहीं जाता इन सब चीजों से उसकी ex-girlfriend तंग आ गई थी और अब वो एक stable relationship में है वो कभी-कभी bore लग सकती है पर फिर भी ultimately यही हमें खुशी देती है Martin अकिला पर जुका था उसे बहुत बुरा लगता है अगली दिन Larry और Gabby फिर से बात करते है Larry कहता है क्या तुम मेरे साथ आ रही हो Gabby कहती है कल राज हुआ क्या उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे Larry कहता है कि तुम सिर्फ जरा out of control हो गई थी इसमें कोई भी बड़ी बात नहीं है वो Gabby को ज़्यादा serious ले नहीं लेता उसे लगता है कि Gabby किसी भी चीज़ को लेकर serious नहीं है इसी वज़े से हमेशा dating करती रहती है Larry उसके साथ है क्योंकि उसे लगता है कि ये relationship सिर्फ एक transaction है Gabby उसके साथ रहेगी इसके बदले में वो पुरा world उसे घुमाएगा ये सब बात ये Gabby को सही नहीं लेगी Gabby उसे गहती है तुम जो बात कर रहे हो इस सिर्फ तुमारे ले सही है वो इस तरीके से इस relationship में नहीं रह सकते Larry की life figure out है उससे कोई भी चीज़ के बारे में worry नहीं करनी Gabby ने realize किया कि उसने अपनी life अब तक start भी नहीं की उसने realize किया है कि वो Martin से बहुत प्यार करते है उसके साथ अपनी पूरी life spend करना चाहते है Martin के पास आकर उसने कहा मुझे कुछ serious चाहिए जिसे मैं अपना मान सकूँ मुझे लगा था कि मुझे नहीं चाहिए पर मैं ये करना जाती हूँ मुझे लगता है मैं अगर इस relationship में efforts डालोंगी तो सब कुछ सही हो जाएगा जब मैं तुमारे साथ थी तो हमारे relationship इसी magic की तरह थी मार्टिन भी बहुत hurt था पर वो Gabby से ही प्यार करता है वो कहता है पहले हम जो भी कर रहे थे ये कुछ भी नहीं चलेगा Gabby भी इसके लिए मान जाती है Gabby को पता है उससे भी पहली तरह कुछ भी नहीं चाहिए मार्टिन कहता है हम दोनों इस दुसरे से board हो जाएंगे Gabby कहती है फिर भी हम एक साथ रहेंगे हम अपने आपको याद दिलाते रहेंगे क्यों हमें एक साथ रहना है हम एक दुसरे से कितना प्यार करते है इन दोनोंने promise किया एक दुसरे को उनाय करेंगे इसकी सेटिंग्स ये शायद गलत लग सकती है पर behind the story अगर हमने इस बारे में सोचा तो ये बहुत powerful सा message ये movie देख कर गए और आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like कर दीजेगा ये बहुत सारी movies लेकर आत रहेता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दाओने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे प्लीज दोड़ित वरा का मत अबस्टाब dwelling झाल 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 झाल